भारी उद्योग मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता महेंद्र नाथ पांडे इस वक्त हमारे साथ हैं। आम बजट पेश कर दिया है निर्मला सीतारमन ने। सरकार के तमाम मंत्री कह रहे हैं कि बजट बहुत अच्छा है, लेकिन विपक्ष खासकर कांग्रेस पार्टी का कहना है कि बजट चुनावी है और जो उम्मीदें थी वो उम्मीदें पूरी नहीं हुई। आयकर में छूट दिया गया और भी कई वादे दावे किए गए हैं बजट के माध्यम से। विपक्ष कह रहा है कि बजट चुनावी है, चुनाव को ध्यान में रखते हुए किया गया, बेरोजगारी और महंगाई को कम करने का कोई जिक्र नहीं है।
देखिए, विपक्ष की चिंता ये है कि वो पहले कहते थे कि मोदी सरकार केवल गरीब वर्ग के लिए काम कर रही है, मध्यम वर्ग के लिए नहीं। तो मध्यम वर्ग के लिए जितना भी इन नौ वर्षों में विकास हुआ है, जो बेहतरी हुई है, जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हुआ है, जो लोगों की आ, आ, खर्च भिन्न भिन्न रूपों में, यात्रा व्यय कम हुआ, उससे मध्यम वर्ग को भिन्न भिन्न प्रकार के लाभ तो मिले ही है। अब मध्यम वर्ग के लिए इतना शानदार कर बचत का सपोर्टिंग बजट आया है कि अब उनको लगता है कि उनकी तो सारी दुनिया ही लुट गई है, तो वो ऐसे ही बोल रहे हैं। मैं उनसे कहूंगा कि ये बजट जो है अमृतकाल का पहला बजट, भारत को विकसित भारत बनाने का सबसे शानदार रोड मैप वाला बजट है। देश हित में इसका सपोर्ट करना चाहिए।
भारी उद्योग मंत्रालय आप देखते हैं, आपके मंत्रालय को क्या मिला है बजट में?
हमारे मंत्रालय को प्रकारांतर से तो उन दो बातों में फोकस करूंगा। हाइड्रोजन मिशन को इकोनॉमिक सपोर्ट बहुत बड़ा दिया गया। <coughs> जहां हाइड्रोजन मिशन सफल होगा हमारे मंत्रालय की मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी। <coughs> वहीं स्क्रैप पॉलिसी में बजटरी सपोर्ट दे करके स्क्रैप पुरानी गाड़ियों को उनको नष्ट करने की तरफ लोग रुचि लेंगे। अभी उनको लगता था कि इसको बेचने से हमारा लोहा लक्कड़ का दाम मिलेगा, अब उनको जब बजटरी सपोर्ट मिलेगा तो पंद्रह साल पुरानी गाड़ियां जो डीजल की गाड़ियां हैं वो उसे लोग स्क्रैप कराएंगे, उसे नष्ट होगा। तो दो चीजें बढ़ेंगी, एक तो मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी, और जब मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो हमारे मंत्रालय की ऑटो इंडस्ट्री को सपोर्ट मिलेगा और प्लस ई वी इंडस्ट्री को भी सपोर्ट मिलेगा। इसके साथ साथ हमारे मंत्रालय को एक बहुत बड़ी क्रांतिकारी मदद कि लिथियम बैटरी का कस्टम ड्यूटी कम करने का निर्णय लिया गया। <coughs> लिथियम के कस्टम बैटरी कम करते ही अपने आप बैटरियों से चालित गाड़ियों के दाम कम होंगे, तो हमारा ई वी मूवमेंट का जो हमारे डिपार्टमेंट का फोकस है, फेम टू स्कीम के द्वारा और पी एल आई के लिथियम प्रोडक्शन अन्य चीज़ों से उन सबको बढ़ावा मिलेगा। साथ साथ मैं आपको जानकारी शेयर करूं कि हमारी सरकार ने यहीं तक इन नीतियों तक नहीं, प्रत्यक्ष रूप में भी मेरे मंत्रालय को हमारा दो हज़ार बाईस तेईस में दो हज़ार नौ सौ आठ करोड़ का फेम टू स्कीम का बजट था, इस बार बढ़ा करके ये पाँच हजार एक सौ बहत्तर करोड़, जस्ट डबल, जस्ट डबल ये कर दिया।
यानी बढ़ा दिया गया।
तो हमारे इसके साथ साथ कैपिटल गुड की स्कीम हमारी एक सपोर्ट देती है इंडस्ट्रीज को, उसमें दो सौ करोड़ था, वो बढ़ा के दो सौ पचास कर दिया। पचास।
ये तमाम चीजें आपके मंत्रालय के लिए की गई। अंतिम सवाल करूंगा, बेरोजगारी हो, महंगाई हो, ये अहम मुद्दे होते हैं। किसी भी सरकार भी इसको चाहती है कि कम करे बेरोजगारी को, महंगाई को, और विपक्ष भी आरोप लगाता है आप पर कि आपकी सरकार पर कि ये कम नहीं कर पा रहे। आपको लगता है कि इस बजट से दोनों चीजें कम होंगी, काबू लगेगा दोनों चीजों पे?
निश्चित तौर से लोगों की आय बढ़ेगी तो अपने आप महंगाई का प्रभाव उन पर कम पड़ेगा। आय अब आज कृषि को आर्थिक समृद्धि का केवल भोजन कर पाने का माध्यम नहीं है। जिस तरह से प्राकृतिक खेती को बढ़ावा और जिस तरह उसके उत्पादित वस्तुओं का मूल्य देश और दुनिया में बढ़ रहा है। हमारा आज भी एक्सपोर्टर जो है, हमारा अनाज का फील्ड ज़्यादा है। जब हम जैविक खेती के, प्राकृतिक खेती के उत्पाद बेचते हैं तो उसका दाम चौगुना हमको मिलता है। उसको बजटरी सपोर्ट के साथ बढ़ावा देना, कोस्टल एरिया में जिस तरह खेती को बढ़ावा देने का, वहाँ के उत्पादों को बढ़ावा देने की स्कीम, पहले किसी सरकार ने कभी इतना ध्यान नहीं दिया था कोस्टल एरिया का, तो वे इससे महंगाई। दूसरे स्किल इंडिया को बढ़ावा दिया गया, P M K Y four point zero को सोलह हजार करोड़ से स्किलिंग का दायरा बढ़ाया गया, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। नई शिक्षा नीति के अंतर्गत जितनी चीजों को फोकस किया गया, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। तो रोजगार के अवसर को, युवाओं को रोजगार देने वाला भी ये बजट है।
हमसे बातचीत करने के लिए धन्यवाद। भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे हमारे साथ थे। विपक्ष के आरोपों को खारिज कर रहे हैं और विपक्ष पे ही पलटवार करके कह रहे हैं कि विपक्ष की दुनिया तो लूट गई है इस बजट के माध्यम से। Neeraj Kumar, news eighteen India, Delhi.